Hello everyone, JK King Crypto में फिर से एक बार आपका वेलकम है। तो दोस्तों आज के पैटर्न में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे रिवर्सल पैटर्न। तो रिवर्सल पैटर्न क्या होता है दोस्तों, अगर मार्केट किसी ट्रेंड में है, मान के चलो अप ट्रेंड में है, तो वो उसको डाउन ट्रेंड की तरफ जाएगा, यह हमें इंडिकेट करता है। और अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में है तो वहाँ से अप ट्रेंड की तरफ जाएगा, ये इंडिकेट करता है। रिवर्सल पैटर्न में कितने टाइप्स होते हैं ये हम आज जानने वाले हैं। तो सीधा चलते हैं टाइप्स के तरफ में। तो दोस्तों इसका पहला टाइप है डबल टॉप पैटर्न। तो इस कंडीशन में क्या होगा, मार्केट एक अप ट्रेंड में है, जैसा आप देख रहे हो यहाँ पे ऊपर के ऊपर ही जा रहा था, मार्केट अप ट्रेंड की तरफ जा रहा था। उसके बाद में यहाँ पे जो उसका रेजिस्टेंस था और इसका सपोर्ट है, ठीक है। जैसे ही मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस पे गया, एक टॉप लगाया, वहाँ से नीचे आया सपोर्ट के तरफ में, और फिर से उसने दूसरा टॉप लगाया रेजिस्टेंस पे, लेकिन उसने फिर यहाँ पे नीचे की तरफ सपोर्ट की तरफ आया। तो दोस्तों जैसे ही सपोर्ट के तरफ आया, उसने अगर सपोर्ट को नीचे की तरफ ब्रेक किया, यहाँ क्या किया, नीचे की तरफ ब्रेक किया, तो यहाँ हमें क्या इंडिकेट करता है, जैसे थोड़ा सा नीचे आया और यहाँ पे सपोर्ट की तरफ फिर से एक बार गया और यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट नीचे की तरफ यहाँ पे आया। जैसे ही यहाँ पे इसने सपोर्ट में ब्रेक किया तो यहाँ पे हम यहाँ पे बाय मीन्स लॉन्ग का ट्रेड यहाँ पे ले सकते हैं। एक बार फिर से बताता हूँ दोस्तों, ये इसका रेजिस्टेंस है, इसका सपोर्ट है। मार्केट एक अप ट्रेंड में चल रहा था, लेकिन इसने जब भी रेजिस्टेंस पे एक टॉप लगा के सपोर्ट की तरफ वापस आया और उसने नेक्स्ट रेजिस्ट के रेजिस्टेंस के तरफ दूसरा टॉप लगाया, वापस फिर से सपोर्ट की तरफ आया और इसने सपोर्ट को जैसे ही ब्रेक किया तो मार्केट यहाँ पे नीचे की तरफ जाने लगा। तो आप देख सकते हो रिवर्सल पैटर्न कैसे काम करता है, कोई भी ट्रेंड को रिवर्स करने का काम करता है। जैसा मार्केट यहाँ पे अप ट्रेंड में था तो वो अभी क्या डाउन ट्रेंड में चले गया। तो डबल टॉप आप समझ गए होंगे, ये इसका पहला टॉप है, ये इसका दूसरा टॉप है, मतलब दो टॉप लगा के मार्केट नीचे की तरफ जाएगा, इसको क्या कहते हैं, डबल टॉप पैटर्न। दूसरा टाइप है दोस्तों इसका डबल बॉटम पैटर्न, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, जैसा मार्केट एक डाउन ट्रेंड में था, मार्केट नीचे की तरफ आ रहा था, आने के बाद में सपोर्ट पे आया, सपोर्ट से बाउंस बैक दिया रेजिस्टेंस के पास, रेजिस्टेंस से फिर से एक बार सपोर्ट की तरफ आया, फिर से एक बार रेजिस्टेंस के तरफ आया। जैसे ही इसने रेजिस्टेंस को यहाँ पे ब्रेक दिया, ब्रेकआउट करके यहाँ का आ गया मार्केट ऊपर की तरफ गया। तो आप देख सकते हो।
डाउन ट्रेंड था और रिवर्सल क्या हो गया, अप ट्रेंड हो गया। तो जैसे मार्केट यहाँ पे डाउन ट्रेंड में था, सपोर्ट के पास आके पहला बॉटम यहाँ पे लगाया सपोर्ट पे, वापस रेजिस्टेंस पे गया, फिर वापस सपोर्ट पे आके दूसरा बॉटम लगाया और फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस को ऊपर की तरफ ब्रेक करते ही जैसे मार्केट रेजिस्टेंस के ऊपर गया, ब्रेकआउट दिया और यहाँ से एक अप ट्रेंड स्टार्ट हुआ। तो यहाँ क्या किया, डबल बॉटम पैटर्न बना, ये दो बॉटम बने, उसके बाद में मार्केट ऊपर की तरफ यहाँ पे रिवर्सल हो गया। नेक्स्ट पैटर्न है दोस्तों TRIPLE TOP PATTERN। जैसे डबल टॉप था वैसे ही TRIPLE TOP है। डबल टॉप में दो टॉप लगे थे, यहाँ पे तीन टॉप लगेंगे। जैसा ये मार्केट क्या था, यहाँ पे अप ट्रेंड में था, ऊपर की तरफ जा रहा था, ये रेजिस्टेंस है, सपोर्ट है। जैसे ही मार्केट रेजिस्टेंस पे गया, एक टॉप लगाया उसने, वापस क्या आया, सपोर्ट के तरफ आया, फिर इसने एक बार और फिर से दूसरा टॉप लगाया रेजिस्टेंस पे, फिर से नीचे आया सपोर्ट के तरफ, सपोर्ट से फिर से एक बार उठा और तीसरा टॉप लगाया और फिर से इसने सपोर्ट की तरफ आया। लेकिन तीसरी बार क्या हुआ, सपोर्ट इसने ब्रेक किया नीचे की तरफ, तो मार्केट यहाँ पे क्या हुआ, डाउन ट्रेंड की तरफ हो गया। अप ट्रेंड में था, डाउन ट्रेंड की तरफ रिवर्स हो गया। तो TRIPLE TOP BOTTOM में ये होता है, तीन टॉप लगते हैं, top one, top two, top three. जैसे ही इसने सपोर्ट ब्रेक किया तो मार्केट कहाँ गया, नीचे की तरफ डाउन ट्रेंड में गया। नेक्स्ट पैटर्न है दोस्तों TRIPLE BOTTOM PATTERN, ठीक है। जैसे डबल बॉटम पैटर्न था वैसे ही TRIPLE BOTTOM PATTERN। यहाँ पे क्या होगा, तीन बॉटम लगेंगे, जैसा ये बॉटम वन, बॉटम टू और ये बॉटम थ्री। मार्केट क्या था यहाँ पे, डाउन ट्रेंड में था, नीचे ही नीचे आ रहा था, सपोर्ट पे गया, एक बॉटम लगाया, उसके बाद में रेजिस्टेंस के तरफ गया, वापस सपोर्ट पे आया, दूसरा बॉटम लगाया, वापस रेजिस्टेंस पे गया, वापस नीचे आया सपोर्ट पे और तीसरा बॉटम लगाया, और फिर रेजिस्टेंस पे जैसे ही इसने ऊपर की तरफ यहाँ पे ब्रेकआउट दिया तो मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, रिवर्स किया, मतलब अप ट्रेंड में चले गया। डाउन ट्रेंड में था तो अप ट्रेंड में यहाँ पे वो चले गया। तो TRIPLE BOTTOM PATTERN में तीन बॉटम लगेंगे सपोर्ट पे, आप देख सकते हो डाउन ट्रेंड था, पहला बॉटम लगा, दूसरा, तीसरा, उसके बाद में रेजिस्टेंस को ब्रेक किया ऊपर की तरफ, तो मार्केट यहाँ पे अच्छा खासा ऊपर की तरफ रिवर्स हो गया। तो ये थे दोस्तों आज के pattern, double top pattern, double bottom pattern, TRIPLE TOP PATTERN और TRIPLE BOTTOM PATTERN। तो दोस्तों ये सब रिवर्सल पैटर्न है।
मतलब मार्केट को रिवर्स करने का काम ये करते हैं। दोस्तों, खास बात ये ध्यान में रखना है, रिवर्सल पैटर्न कोई भी टाइम फ्रेम में बन सकता है। तो आपको एक घंटे के, चार घंटे में, एक वीक के, वन डे की सभी टाइम फ्रेम में ये दिख सकता है। और दोस्तों, ट्रेड करने में काफ़ी हेल्पफुल है डबल टॉप पैटर्न, जहाँ पे ज़्यादातर बनती ही है वहाँ पे आपको ट्रेंड समझने में मार्केट का काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। तो इस पैटर्न को अच्छे तरीके से आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। तो आज का टॉपिक कैसे लगा? वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर कुछ क्वेश्चन होंगे, कुछ प्रॉब्लम्स आती होगी तो कमेंट करके हमें बताएं, हम उसका सॉल्यूशन बताएंगे। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट पैटर्न के साथ में, नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।